Hello friends, welcome back you once again on my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है NCF 2005 या National curriculum framework 2005। ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि कोई भी teaching exams ऐसा नहीं है जिसमें इस टॉपिक से क्वेश्चन ना पूछे जाते हों। Pedagogy का आधार कह सकते हैं इस टॉपिक को। इस वीडियो को देखने के बाद pedagogy के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। NCF 2005 या National curriculum framework 2005 या इसको कहते हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा। NCF 2005 एक्चुअल में एक डॉक्यूमेंट्स है जिसमें बताया गया है कि बच्चों को क्या पढ़ाना है, क्यों पढ़ाना है और कैसे पढ़ाना है। इस तरीके के जो प्रावधान हैं वो दिए गए हैं NCF 2005 में। और देखिए, ये जो NCF 2005 है ये चौथा NCF है। इससे पहले तीन NCF और आ चुके हैं। एक आया है 1975 में, एक आया है 1988 में और एक आया है 2000 में। तो याद रखेंगे ये जो 2005 में आया है ये NCF 2005 ये चौथा है। इससे पहले तीन और आ चुके हैं और इसमें भी संशोधन होने की संभावना है जो कि आगे फ्यूचर में हो सकती है। अब, अब राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 जो है इसका प्रावधान या इसका विचार कहाँ से लिया गया है? रविंद्रनाथ टैगोर के निबंध सभ्यता और प्रगति से इसका उद्धरण हुआ है या इसका विचार लिया गया है। याद रखेंगे रविंद्रनाथ टैगोर का जो एक निबंध है सभ्यता और प्रगति, यहाँ से इसका विचार लिया गया है। याद रखेंगे NCF 2005 का। अब देखिए NCF 2005 का अनुवाद जो है संविधान की आठवीं अनुसूची में सभी भाषाओं में किया गया है। स-, संविधान की जो आठवीं अनुसूची है वो संबंधित है भाषाओं से और जिसमें कुल कितनी भाषाएं दी गई हैं, 22 भाषाओं का वर्णन उसमें किया गया है और उसमें सभी भाषाओं में अनुवाद किया गया है किसका, NCF 2005 का। अब देखिए जो एक कमेटी बनी थी 1992 में जिसकी अध्यक्षता की थी प्रोफेसर यशपाल ने, यानी कि 1992 में एक कम-, अ, कमेटी का गठन किया गया जिसके अध्यक्ष थे प्रोफेसर यशपाल और जिसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की 1993 में। इस रिपोर्ट का नाम क्या था, लर्निंग विदाउट बर्डन या शिक्षा बिना बोझ के। याद रखेंगे। तो इसका जो, इसकी जो रूपरेखा है NCF 2005 की, तो ये कहाँ से ली गई है या किसने तैयार की है, तो ये इसी रिपोर्ट ने लर्निंग विदाउट बर्डन से की गई है। याद रखेंगे। अब देख लेते हैं जो मेन एम है या प्रमुख सूत्र जो है NCF 2005 का, ये क्या है, बिना भार के अधिगम या लर्निंग विदाउट बर्डन, जैसा कि मैंने अभी पहले ही बताया। तो मेन जो एम है या जो मेन उद्देश्य है NCF 2005 का, ये है लर्निंग विदाउट बर्डन।
याद रखेंगे। अब आगे देख लेते हैं NCF 2005 के कुछ पांच मार्गदर्शक सिद्धांत हैं, उनको देख लेते हैं क्या नियम है इसमें या ये क्या बताता है या किन चीज़ों पे जोर डालता है। ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए, यानी कि जो स्कूल में ज्ञान दिया जाता है उसको स्कूल के अंदर तक ही सीमित ना रखा जाए, उसको बच्चे को जो उसके जीवन में व्यवहारिक चीज़ें हैं उनसे जोड़ करके उस ज्ञान को उसको दिया जाए। तो याद रखेंगे पहला जो मार्गदर्शक सिद्धांत है ये है ज्ञान को स्कूल के बाहर जीवन से जोड़ा जाए, याद रखेंगे। दूसरा है पढ़ाई को रटंत प्रणाली यानी कि रोट लर्निंग से मुक्त करना, यानी कि जो पढ़ाया जा रहा है वो समझा करके पढ़ाया जाना, जिससे बच्चा उसकी बच्चे में उसकी समझ विकसित हो सके, ना कि उसके रटने पे जोड़ दिया जाए। ये दूसरा ये है कि पढ़ाई को रटंत प्रणाली से मुक्त किया जाए। नेक्स्ट है पाठ्यचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित न रह जाए। देखिए जो हमने NCF 2005 कहता है कि जो आ, हमारी पाठ्यचर्या है वो चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए, यानी कि बाल केंद्रित होनी चाहिए, ना कि पाठ्य पुस्तक केंद्रित या फिर ना कि टीचर सेंटर्ड जो हमारी पाठ्यचर्या है वो होनी चाहिए। सिर्फ चाइल्ड सेंटर पर ये जोर डालता है, चाइल्ड सेंटर्ड याद रखेंगे, यानी कि शिक्षा जो है वो बाल केंद्रित होनी चाहिए। नेक्स्ट है कक्षा कक्ष को गतिविधियों से जोड़ा जाए एवं इसे लचीला बना बनाया जाए। देखिए हमने अपनी लास्ट वीडियो में जब हमने अधिगम पढ़ा तो हमने पढ़ा था कि बच्चा जो है अपनी गतिविधि करके सीखता है या अपने समाज से सीखता है। तो इसमें कहा गया है कि जो कक्षा कक्ष है उसको एक्टिविटीज से जोड़ा जाए, यानी कि गतिविधियों से जोड़ा जाए और इसको लचीला बनाया जाए। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार हों या राष्ट्रीय महत्व के बिंदुओं को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए। पाठ्यक्रम हमारा ऐसा होना चाहिए कि उसमें राष्ट्रीय महत्व के जो बिंदु हैं उनको शामिल किया जाए। देखिए जो पाठ्य हमारा जो करिकुलम है या जो सिलेबस है वो NCF 2005 का एक पार्ट है, ना कि ये पूरा डॉक्यूमेंट सिलेबस पे आधारित है, ऐसा नहीं है। सिलेबस सिर्फ इसका एक पार्ट है, बाकी इसमें बच्चों को क्या पढ़ाया जाए, कैसे पढ़ाया जाए, इन सब चीज़ों के बारे में बात करता है NCF 2005। अब देख लेते हैं important facts related to NCF 2005, यानी कि NCF 2005 से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सबको देखेंगे। NCF 2005 का मुख्य उद्देश्य बच्चों के विद्यालय जीवन को बाहरी जीवन से जोड़ना होना चाहिए। देखिए NCF 2005 का मुख्य उद्देश्य क्या है कि बच्चों को जो ज्ञान दिया जा रहा है स्कूल में उसको उसके व्यवहारिक जीवन से जोड़ करके दिया जाए, यानी कि विद्यालय जीवन को बाहरी जीवन से जोड़ना इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट देख लेते हैं NCF 2005 में अधिगम प्रक्रिया के माध्यम से विद्यार्थियों को रटने की प्रणाली से मुक्त कराना था ताकि विद्यार्थियों का चहुमुखी विकास हो सके। देखिए जो भी पढ़ाया जाता है स्कूल में बच्चों को, तो वो जो अधिगम प्रक्रिया है जिस माध्यम से उसको सिखाया जा रहा है वो वो प्रक्रिया रटंत प्रणाली पे आधारित नहीं होनी चाहिए, वो उसकी समझ विकसित करने के लिए होनी चाहिए ताकि विद्यार्थियों का चहुमुखी विकास हो सके।
नेक्स्ट देख लेते हैं, जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है वो बाल केंद्रित होनी चाहिए। ऐसी विषय सामग्री का उपयोग किया जाए जिससे प्रभावशाली व्यक्तित्व का निर्माण हो सके, यानी कि जिसको टीएलएम कहते हैं, टीचिंग लर्निंग मेथड्स, यानी कि अलग-अलग तरीके की ऐसे मेथड्स या ऐसी सामग्री का उपयोग किया जाए जिससे जो अधिगम प्रणाली है वो प्रभावशाली बन सके या प्रभावशाली व्यक्तित्व का निर्माण कर सके। इस तरीके की अधिगम प्रक्रिया का उपयोग किया जाना चाहिए या सामग्री का उपयोग किया जाना चाहिए। राइट, नेक्स्ट देख लेते हैं, NCF 2005 का निर्माण एनसीईआरटी द्वारा किया गया था। NCF 2005 जो है ये एनसीईआरटी के द्वारा बनाई जाती है या इसका निर्माण एनसीईआरटी के द्वारा किया जाता है, जिसे कहा जाता है National Council of Educational Research and Training. इसका प्रमुख लक्ष्य आत्मज्ञान अर्थात विद्यार्थियों को अलग-अलग अनुभवों का अवसर देकर उन्हें स्वयं ज्ञान की प्राप्ति करनी होती है। यानी कि देखिए लर्निंग बाय डूइंग पर इसमें काफ़ी जोर दिया जाता है, यानी कि जो बच्चा है वो खुद एक्टिविटी करके सीखे, अपने ज्ञान का खुद निर्माण करे, तो स्वयं ज्ञान की प्राप्ति करनी होती है। इसका उद्देश्य है NCF 2005 का। राइट, नेक्स्ट देख लेते हैं, NCF 2005 के अनुसार हर विद्यार्थी की अपनी क्षमता और कौशल होते हैं, तो हर विद्यार्थियों को उसे व्यक्त करने का मौका प्रदान किया जाना चाहिए। देखिए NCF 2005 क्या कहता है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनमें अलग-अलग क्षमताएं होती हैं, उनके अलग-अलग कौशल होते हैं। देखिए कोई बच्चा मैथ्स में बहुत अच्छा करता है लेकिन वो इंग्लिश में नहीं कर पाता, कोई बच्चा इंग्लिश में अच्छा कर पाता है वो हिंदी में नहीं कर पाता, तो सबके अपने-अपने कौशल होते हैं और क्षमताएं होती हैं जिसमें वो अच्छा कर सकता है। तो उन कौशलों या अपनी क्षमताओं को व्यक्त करने का मौका हर विद्यार्थियों को मिलना चाहिए, ऐसा NCF 2005 कहता है। अब देखिए NCF 2005 की कुछ विशेषताएं हैं या सुझाव हैं जो NCF 2005 के अनुसार माने गए हैं। अब उनको देख लेते हैं वो क्या-क्या हैं। NCF 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर भाषा का माध्यम मातृभाषा में होना चाहिए। देखिए NCF 2005 क्या कहता है कि जो प्राथमिक स्तर है, प्राथमिक स्तर पर भाषा का जो माध्यम है, यानी कि जो पढ़ाने का माध्यम होना चाहिए वो उसकी मातृभाषा में होना चाहिए बच्चे की, चाहे वो मातृभाषा हिंदी हो, इंग्लिश हो, पंजाबी हो या कुछ भी हो। प्राथमिक स्तर पर भाषा का माध्यम मातृभाषा ही होना चाहिए। मातृभाषा को जो मदर टंग है बच्चे की, ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना गया है NCF 2005 के अनुसार। तो याद रखेंगे कि जो प्राथमिक स्तर है इस पर भाषा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए। शिक्षण सूत्र, जैसे शिक्षण सूत्र क्या होता है, देखिए ज्ञात से अज्ञात की ओर चलना, मूर्त से अमूर्त की ओर चलना। ज्ञात से अज्ञात की ओर जैसे अगर कुछ पढ़ाया जाए तो बच्चा जो कुछ पहले से जानता है या जो ज्ञान उसको पहले से है, पहले उसको उससे रिलेट करके समझाना है, फिर हमें उसे सरल से जटिल की ओर, यानी कि जो ज्ञात है उससे अज्ञात की ओर ले जाना है। मूर्त से यानी कि जो वो छू सकता है, देख सकता है, इन सब चीज़ों से उसको अमूर्त की ओर, यानी कि जो वो इमेजिनेशन कर सकता है या सोच सकता है, अमूर्त कहा जाता है उसको, जिसको वो देख नहीं सकता, छू नहीं सकता। राइट।
तो मूर्त से अमूर्त की ओर आदि का अधिकतम प्रयोग हो, यानी कि इन सब चीज़ों का इसमें एक और आ जाएगा सरल से सरल से जटिल जटिल की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर और सरल से जटिल की ओर, यानी कि बच्चे को पहले सरल चीज़ें समझानी है, फिर सरल से जटिल की तरफ ले जाना है। इस इस चीज़ पर बहुत जोर दिया गया है NCF 2005 के अनुसार। सूचना को ज्ञान मानने से बचा जाए। देखिए, सूचना या इन्फॉर्मेशन किसी भी तरीके की हो सकती है, सूचना को ज्ञान नहीं माना जा सकता, इसलिए कहा गया है सूचना को ज्ञान मानने से बचा जाए। विशाल पाठ्यक्रम व मोटी किताबें शिक्षा प्रणाली की असफलता का प्रतीक है। देखिए, मोटी किताबों को प्रेफरेंस नहीं दी है NCF 2005 ने, यानी कि सिलेबस को छोटा किया जाए और उसको व्यवहारिक बनाया जाए, ऐसा NCF 2005 की जो सुझाव हैं उनमें कहा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, सीखना सक्रिय एवं सामाजिक गति गतिविधि है। अधिगम जो है हमने पढ़ा था कि बच्चा जब एक्टिव रहेगा और सामाजिक गतिविधियां करेगा तभी सीखता है, इसलिए कहा गया है सीखना सक्रिय एवं सामाजिक गतिविधि है। सीखने को डर एवं अनुशासन की जगह आनंद एवं संतोष से जोड़ा जाना चाहिए। देखिए, CTET tet का ये काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है कि सीखने को डर एवं अनुशासन की जगह आनंद एवं संतोष से जोड़ा जाना चाहिए, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, ये इस तरीके का ऑप्शन डर एवं अनुशासन वाला आता है तो वो बिल्कुल गलत हो जाएगा। इसकी जगह किस पर जोड़ दिया गया है, आनंद एवं संतोष से जोड़ना चाहिए, जो अधिगम है, यानी कि अधिगम प्रक्रिया है उसको संतोष एवं आनंद के साथ जोड़ा जाना चाहिए। बालक की मातृभाषा को, मातृभाषा एवं संस्कृति को सम्मान दिया जाना चाहिए, यानी कि जो प्राथमिक स्तर की जो कक्षाएं हैं वो किसके, किस माध्यम में होनी चाहिए, यानी कि बालक की मदर टंग में होनी चाहिए या मातृभाषा में होनी चाहिए, और उसके जो कल्चर है या उसके जो आदर्श हैं, मूल्य हैं या उसकी संस्कृति है, उनको सम्मान दिया जाना चाहिए। बहुभाषी मल्टीलिंगुअल कक्षा शिक्षण तीन भाषाओं भाषा सूत्र थ्री लैंग्वेज फार्मूला की वकालत करता है। अब देखिए थ्री लैंग्वेज फार्मूला क्या होता है। देखिए, दो तरीके के स्टेट हो सकते हैं, एक होता है हिंदी भाषी क्षेत्र या फिर एक हो सकता है गैर हिंदी भाषी क्षेत्र। हिंदी भाषी क्षेत्र जहाँ पर जो मदर टंग है वो हिंदी हो, और जो गैर भाषी जो क्षेत्र हैं, गैर हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, उनमें जिनमें हिंदी के अलावा और कोई लैंग्वेज मदर टंग होती है या मातृभाषा हो, हो सकती है। तो हिंदी भाषी क्षेत्र में पहली जो लैंग्वेज होगी वो मातृभाषा होगी, यानी कि हिंदी होगी, दूसरी इंग्लिश होगी और तीसरी क्या होगी, कोई भी एक इंटरनेशनल लैंग्वेज हो सकती है। और जो गैर हिंदी भाषी क्षेत्र हैं उनमें पहली जो लैंग्वेज है वो उनकी मदर टंग होगी, मातृभाषा होगी, दूसरी होगी इंग्लिश और तीसरी होगी कोई भी इंटरनेशनल लैंग्वेज हो सकती है, राइट। तो याद रखेंगे ये होता है थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला। नेक्स्ट देख लेते हैं, पुस्तकालय में बच्चों को स्वयं पुस्तक चुनने का अवसर दें, यानी कि जो लाइब्रेरी में बच्चे पुस्तक चुनते हैं उनको खुद से चुनने का अवसर दिया जाना चाहिए। ये नहीं कि जो उन पर बर्डन डालना है कि तुम्हें यही पुस्तक पढ़नी है, वो स्वयं उसका चयन कर सकते हैं, राइट। सांस्कृतिक कार्यक्रमों में मनोरंजन के साथ स्थान पर सौंदर्य बोध को बढ़ावा दें। देखिए, सांस्कृतिक कार्यक्रम जैसे 26 जनवरी होती है, 15 अगस्त आती है, तो इसमें मनोरंजन के स्थान पर सौंदर्य बोध को बढ़ावा देना, यानी कि उनके महत्व को बताना कि ये किस लिए मनाए जाते हैं और इनका महत्व क्या है, इन सब चीज़ों पर को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। शिक्षकों को अकादमिक संसाधन एवं नवाचार आदि समय पर पहुंचाया जाए, यानी कि शिक्षकों को ये सब फैसिलिटी मिलनी चाहिए, टीएलएम वगैरह की जो अकादमिक यानी कि एकेडमिक संसाधन हैं या रिसोर्सेज हैं, तो ये सब समय पर पहुंचाए जाने चाहिए। सजा एवं पुरस्कार की भावना को सीमित रखा जाए। देखिए, जो पनिशमेंट है और रिवॉर्ड, ये अधिगम की प्रक्रिया में काफ़ी इम्पोर्टेंट माने गए हैं, यानी कि अगर बच्चा कुछ अच्छा करता है तो उसको रिवॉर्ड मिलना चाहिए और अगर वो कुछ गलत करता है तो उसको पनिशमेंट मिलना चाहिए, किंतु उसकी जो भावना है पनिशमेंट और जो रिवार्ड है इसकी भावना को सीमित रखा जाए। ऐसा नहीं कि हर बात में उसको पनिशमेंट दिया जा रहा है या हर बात में उसको रिवॉर्ड दिया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इनकी जो भावना है उसको सीमित रखा जाए पनिशमेंट और रिवॉर्ड की। अब देखिए, इसमें भाषा के चार कौशल लैंग्वेज स्किल्स की बात की गई है, सुनना, पढ़ना, लिखना और बोलना। देखिए, भाषा के चार स्किल्स कौन-कौन से होते हैं? सुनना, पढ़ना, लिखना और बोलना। जिसमें सुनना और पढ़ना ये क्या है? ये पैसिव स्किल्स होते हैं, और लिखना और बोलना ये एक्टिव स्किल्स होते हैं, यानी कि बच्चा इनमें एक्टिव रहता है, ये एक्टिव स्किल्स होते हैं। और जो हमारे सुनना और पढ़ना है ये दोनों क्या हैं? ये पैसिव स्किल्स होते हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, सह शैक्षणिक गतिविधियों में बच्चों के अभिभावकों को भी जोड़ा जाए, यानी कि जितनी भी सह शैक्षणिक गतिविधियां हैं उसमें बच्चों के साथ साथ उनके अभिभावकों को भी शामिल किया जाना चाहिए। मानसिक स्तर एवं योग्यता के अनुसार पाठ्यक्रम का निर्धारण हो। देखिए, जो बच्चों का मानसिक स्तर है या जो उनकी योग्यता है या जो उनकी कैपेबिलिटी है उसके अनुसार ही जो करिकुलम है या पाठ्यक्रम है या सिलेबस है उसका निर्धारण किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मानसिक स्तर से ऊपर का सिलेबस दे दिया और बच्चा उसको कवर नहीं कर पा रहा है, तो मानसिक स्तर और योग्यता के अनुसार ही पाठ्यक्रम का निर्धारण किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, शांति शिक्षा को बढ़ावा, महिलाओं के प्रति आदर एवं जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने की कार्यक्रम का आयोजन करना। देखिए, NCF 2005 क्या करता है कि महिलाओं के प्रति आदर एवं जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने की जो कार्यक्रम है उनका आयोजन करवाना है।
इसमें देखिए जो जेंडर बायस होता है वो आता है। शिक्षक जो है, शिक्षकों को का ये दायित्व है कि कक्षा कक्ष का जो वातावरण है या माहौल है वो इस तरीके का बनाए जिसमें जेंडर बायस ना हो, यानी कि वो उन्हें ऐसी कोशिश करनी चाहिए या ऐसा उनका दायित्व है या उनका कर्तव्य है कि वो ऐसे शब्दों का या इस तरीके की बातों का इस्तेमाल ना करें कक्षा में जिससे जेंडर बायस को बढ़ावा मिले। याद रखेंगे। तो जैसे एनसीईआरटी में भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स महिलाओं के प्रति दिए गए हैं, तो वो इसी का एग्जाम्पल है कि जो NCF 2005 है ये क्या कहता है कि महिलाओं के प्रति आदर और जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने के जो जितने भी कार्यक्रम हैं उनका आयोजन करवाना ये एक दायित्व है किसका, स्कूलों का या विद्यालयों का। नेक्स्ट देख लेते हैं, बालकों के चहुमुखी विकास पर आधारित पाठ्य पाठ्यचर्या हो, जो करिकुलम है या सिलेबस है वो बालकों के चहुमुखी विकास पर आधारित होना चाहिए और सभी विद्यार्थियों हेतु समावेशी वातावरण तैयार करना। समावेशी का मतलब यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन, यानी कि अमीर घर का बच्चा भी और गरीब घर का बच्चा भी एक साथ बैठ के पढ़े। अब देखिए कुछ बच्चे फिजिकली फिट होते हैं या शारीरिक शारीरिक रूप से स्वस्थ होते हैं, कुछ बच्चे शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं होते या जो दिव्यांग बच्चे होते हैं उनकी भी बात कर रहे हैं। तो सभी बच्चों को एक साथ लेके चलना है। कुछ बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं, कुछ थोड़ा देर से सीखते हैं, तो ऐसा नहीं है कि उनको अलग थलग कर देना है, सबको एक साथ लेकर चलना ही क्या कहलाता है, समावेशी वातावरण या इंक्लूसिव एजुकेशन कहलाता है। तो सभी विद्यार्थियों हेतु समावेशी वातावरण तैयार करना NCF 2005 का उद्देश्य है, याद रखेंगे। सो फ्रेंड्स, ये हमारा NCF 2005 का टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.